तो गाईज अभी के टैम पे हमारे free fair के almost सारे के सारे server के अंदर valentine event start हो चुक है और यार इस बार के valentine event में हमारे free fair के बाहर के server में तो बहुत तगड़े-तगड़े free rewards मिल रहे हैं तो इसलिए अभी के टैम पे इंडिया के अंदर तो आदे से जादा बंदे confusion हैं कि हमारे game के अंदर valentine event कब start होगा और इस बार के valentine event में हम लोग को क्या कुछ free rewards मिलने वाले हैं तो गाईजर देखो आप लोग को चिंता करने की कोई जूरत नहीं है बस आप लोग आज के वीडियो को पुरा ध्यान से देखो आज में आप लोग को हमारे game के अंदर आने वाले valentine event का complete information देने वाला हूँ आप लोग को बताऊंगा कि हमारे india server के अंदर valentine event कब start होगा और हम लोग को india server में valentine event में क्या कुछ free rewards मिलेंगे देन गाईजर इतना ही नहीं आज के वीडियो में तो हमारे game के अंदर आने वाले और भी बहुत सारे upcoming updates और events का information है जैसे कि आज में आप लोग को हमारे india server के अंदर आने वाले different different royals का review करवाऊंगा different web event का review करवाऊंगा और साथी साथ गाईजर हमारे game के अंदर इस बार remote party event आएगा या फिर नहीं आएगा ये भी बताऊंगा और आएगा तो कब आएगा सब कुछ आज मैं आप लोगों को बता दूँगा भाई literally यार एक तरीके से देखा जाए तो आज का वीडियो बहुत जादा important और बहुत जादा informative रहने वाल है तो इसलिए गाईजर आज के वीडियो को आप सबी लोग बुरा ध्यान से बुरा एं तक जरूर देखना आज के वीडियो को आप लोग जरासा भी skip मत करना वरना आप लोग काफी सारा information मिस कर दोगे और गाईज आज तो मैं आप लोग को वीडियो के start होते ही बता दे रहा हूं कि आज की वीडियो में जितने भी upcoming updates और events हैं सारे के सारे latest हैं तो इसलिए गाईज फिलाल हम लोग बिना किसी वादू टाइम को वेश करे हूँ है आज के इस कमाल के वीडियो को start कर लेते हैं और गाईज सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारे गेम के अंदर आने वाले upcoming कुछ events के बारे में तो गाईज यार देखो मैं आप लोगों को बता दूँ अभी के टैम पे एक poster काफी जादा viral हो रहा है जिसको अभी आप लोग स्क्रीन में भी देखी पा रहे होगे अगर हम लोग इस poster की बात करें तो यहाँ पर लिखा हुए 5 more days और साथी साथ गाईज यार अगर आप लोग यहाँ पर देख पाऊगे तो तेर लिखा हुए devil में cry 5 जी हाँ गाईज यार इस poster का मतलब है कि हमारे game के अंदर 5 दिनों के बाद free fire x devil में cry 5 का collaboration स्टार्ट होने वाल है यार अगर मैं आप लोग को बताऊं तो यह poster आजी के दिन नहीं आ रहे है बलकि गाईज यह poster तो एक दो दिन पहले ही आ चुक है कहने का मतलब यह है कि गाईज चांसिस है कि हमारे game के अंदर इंडिया सर्वर में 10 या फिर 11 तारिक से फ्री फारेक्स डैविल में क्राइध 5 का भी कोलाबरीशन इसी टाइम पर रहे है कहने का मतलब यह है कि गाईज यह हमारे game के अंदर एक यह टाइम पर दो दो event रहेंगे वह सच मैं आर मैं तो बहुत जादा excited हूं इसके लिए एंड गाइस यार अगर अभी हम लोग बात करें इस free firex devil में cry 5 के collaboration की theme के items के बारे में तो guys देखो मैं आप लोगों को बता दूँ इस collaboration की theme के बहुत सारे item हमारे game के अंदर add हो रखे हैं जो कि अभी आप लोग स्क्रीन में भी देखी पा रहे होगे बाकी guys यार मैं आप लोगो बता हूँ तो मैं इन item का review आप लोगो पहले भी करवा चुका था बट यार मैंने आप लोगो वो काफी पहले करवाया था तो साइद ही आप लोगो याद होगा इसलिए आज हम लोग फिर से इन item का review कर लेते हैं तो guys देखो यहाँ पर सबसे पहले तो एक काफी कमाल का हम लोगो mail bundle देखने को मिल रहा है जो की सच में काफी जादा अच्छा लग रहा है आप लोग देखो इसके हास्त है जो blue color का effect निकल रहा है कितना must है बाकी तो guys यहाँ पर इस bundle के बाद एक double usp gun की skin भी available है जिसके अंदर guys हम लोगो double rate of fire और single little dispute प्लस देखने को मिल रही है साथी साथ guys यहाँ पर single movement dispute भी माइनस में है जो कि यह ठीक ठागी attributes है बाकी guys यह look wise तो यह double usp की skin एक number लग रही है फिर guys यहाँ पर आप लोग एक mac10 gun की skin भी देख लो और यार मैं सही बता रहा हूँ look wise यह mac10 की skin भी एक number है और इसके attributes भी आप लोग screen में देख सकते हो इसके attributes भी काफी बढ़िया है then guys यहाँ यहाँ पर एक single usp gun की skin देखने को मिल रही है और guys अगर हम लोग इस वाली gun skin की बात करें तो यह भी legendary gun skin है और इसके attributes भी आप लोग screen में देख सकते हो बाकी guys यह फिर हम लोग को यहाँ पर इस single usp के बाद एक bike का skin देखने को मिल रहा है और guys आप लोग खुदी देखो यह bike का skin भी काफी गमाल का है इसका color इसके ओपर से जो smoky अला effect आ रहा है वो भी बहुत अच्छा लग रहा है साथी साथ guys आइसके headlight में से जो light निकल रही है वो भी बहुत प्यारी है overall guys आप लोग को पता हो तो यह bike का skin भी काफी अच्छा लग रहा है then guys यहाँ पर एक emote भी available है और guys यह emote भी बहुत बहुत अच्छा लग रहा है फिर guys आर हम लोग को यहाँ पर इस emote के बाद एक काफी कमाल का animation देखने को मिल रहा है भाई सच बता रहा हूं यार इस color operation के सारे के सारे item एक number है आप लोग इस animation को ही देखो कितना भयंकर लग रहा है पता नहीं यार कहां कहां से उड़ता हुआ आ रहा है और last में जो यह firing कर रहा है न बहुत जादा अच्छा लग रहा है भाई सच मियार मैं तो fan हो गया इस animation का बाकी guys आर आप लोग यहाँ पर एक look changer remote भी देख लो मैं आप लोग को बता दू हमारे गेम के अंदर इससे पहले भी दो बार look changer remote आ चुके है जिहां guys आर पहला तो आया था हमारे गेम के अंदर free firex assassin creed के collaboration में then guys आर दूसरा हमारे गेम के अंदर winter land event के time पाया था और guys आर तीसरा look changer remote हमारे गेम के अंदर free firex devil me cry 5 के collaboration में आने वाल है तो guys आर overall एक तरीके से देखा जाए तो अभी मैंने आप लोगो free firex devil me cry 5 के collaboration के सारे के सारे आइटम दिखा दिये है तो करता हो guys आप लोगो यह आइटम पसंद आया होंगे बाकी guys आभी तो हम लोग वीडियो में आगे पटते और बात करते हैं आज की वीडियो के most important topic के बारे में जो की हमारा valentine event जिहां guys आर मैं आप लोगों को बता दू हमारे game के अंदर आधा अधूरा valentine event तो start हो चुक है जैसे की guys आप लोगों को पता होगा हमारे game के अंदर अभी के time पे जो moco store event available है साथी साथ जो हमारे game के अंदर fitted wheel आया था वो दोनों ही valentine event के थे उन दोनों में ही valentine event के item थे जिहां guys आर कहने का मतलब यह है कि हमारे game के अंदर valentine event के item तो आना start हो चुक है बट अभी तक हमारे game के अंदर valentine event का ना तो calendar आ रहा है और ना ही कोई free reward और guys उसका reason भी मैं आप लोग को पताएता हूँ तो guys आप लोग को पता होगा अभी के time पर हमारे India server के अंदर bermuda dream event चल रहा है तो guys जब तक हमारा bermuda dream event खतम नहीं हो जाता हमारे game के अंदर valentine event का calendar या फिर उसका कोई free rewards add नहीं होगा बाकी guys आर मैं आप लोग को पताऊं तो तीन दिन बाद यानि की 10 तारीक के दिन हमारे game के अंदर से bermuda dream event पूरी तरीके से खतम हो जाएगा और यार जैसी हमारे game के अंदर से bermuda dream event खतम होगा तो उसी डेम पे guys हम लोग को हमारे game के अंदर ये valentine event देखने को मिल जाएगा और guys अगर हम लोग बात करें इस valentine event के free rewards की तो देखो guys आभी तक हमारे india server के अंदर ना तो कोई calendar एड़ हुआ है और ना ही कोई event इसलिए guys आर मैं आप लोग को एक possible calendar दिखा देता हूँ जो कि guys हमारे free fire के Thailand server का है जिहां guys आप लोग स्क्रीन में ध्यान से देखो ये जो calendar अभी आप लोग स्क्रीन में देख पा रहे हो chances है कि हमारे india server के अंदर भी यही calendar है क्योंकि guys हमेशा ही ऐसा होता है किसी भी mega event में जो free rewards हम लोग को Thailand server में मिलते हैं ये एक female bundle मिल रहा है and guys में आप लोग को पता तो पूरा 100% confirm है कि हम लोग को हमारे india server के अंदर भी ये female bundle free मिले बाकी guys अगर हम लोग इस bundle की बात करें तो यार इसको free के मुताबिती बना रहा है ज़्यादा कुछ खास अच्छा भी नहीं है और ज़्यादा बुरा भी नहीं है बाकी यार free में मिल रहा है तो इसको तो सभी लोग लेंगे then guys अगर यहाँ पर हम लोग को कुछ mission देखने को मिल रहे है जिनके बदले में हम लोग को यहाँ पर से heart वाला token मिल रहा है then guys अगर इसके बाद यहाँ पर कुछ और free rewards दिये हुए जो कि आप लोग स्क्रीन में देखी पा रहे होगे यहाँ पर guys एक face print है यहाँ पर bat का skin है साथ ही साथ guys आर यहाँ पर और भी काफी सारे item है जो कि आप लोग स्क्रीन में देखी पा रहे होगे overall guys आर मैं आप लोग को बताऊं तो हम लोग को हमारे India server के अंदर भी ऐसे event देखने को मिलेंगे and यार अगर हम लोग बात करें free rewards की तो guys आर chances तो बहुत जाद है कि हम लोग को exact same to same यही free rewards हमारे India server के अंदर भी देखने को मिलें भाई सच मियार मैं तो बहुत जादा excited to Valentine event के लिए and मुझे बता है guys आर इन free rewards को देखके तो आप लोग भी काफी जादा excited हो गए होगे बाकी guys आर अभी तो हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे game के अंदर आने वाले emote party event के बारे में जी हाँ guys आर देखो मैं आप लोग को बता दू इस बार हम लोग को हमारे game के अंदर या तो emote party event देखने को मिलेगा या फिर emote royal देखने को मिलेगा और guys अगर मैं आप लोग को बताऊ तो इस बार तो emote royal के आने के ज़्यादा chances हैं बाकी guys आर अगर हम लोग बात करें emote royal की confirm date की तो guys आर मुझे तो लगता है कि हमारे game के अंदर emote royal कल सुबह यानि की 7 तारिक की सुबह चार बजे आ जाएगा बाकी guys आर देखो मैं पहले बता दू यह 100% confirm date नहीं है ऐसा भी हो सकता है कि हमारे game के अंदर emote royal कल ना आके 8 तारिक को आए बड़ इतना confirm है कि guys आर बहुत ही जल्द हमारे game के अंदर emote royal आ जाएगा overall guys यार मैं आप लोगो बताऊं तो फिलाल तो मेरे पास valentine event का जितना भी information था मैं आप लोगो सब कुछ बता चुगा हूँ बाकी guys आप लोग चिंता मत करो आने वले टाइंपे मुझे इस topic के regarding कुछ और information मिला तो मैं आप लोगों को वो भी वीडियो बना के बता दूँगा बट यार क्योंकि फिला तो आज के वीडियो मेरे पास इतना ही information था इसलिए काई हम लोग आज के इस कमाल के वीडियो को ही पर ही end करते हैं मिलते हैं आप लोगों से किसी और वीडियो में नहीं नहीं अपडेट्स के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर